सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Digital Topic को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए, जिससे हमारे चैनल पे आने वाली नई नई वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Digital Topic में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा आप घर बैठे अपने paytm wallet से अपने किसी भी Bank Account में कैसे पैसे ट्रांसफ़र करेंगे, वो भी बिना किसी चार्जेस के। फ्रेंड्स, आपका यहाँ पे paytm wallet से अपने किसी भी Bank Account में पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए कोई भी चार्जेस यहाँ पे आपको नहीं देना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं इस छोटे से इंट्रो के बाद। फ्रेंड्स, अब मैं सिंपली अपने पेटीएम ऐप को ओपन कर लेता हूँ और जैसे कि अब आप देख सकते हो मेरा पेटीएम ऐप ओपन हो चुका है। फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आपको paytm wallet से बैंक में पैसे ट्रांसफ़र करके दिखाने वाला हूँ, तो अब मैं सिंपली अपने पेटीएम के वॉलेट में चलता हूँ। फ्रेंड्स, आपको paytm wallet में जाने के लिए सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको my payment section में आपको तीसरा ऑप्शन मिल जाता है paytm wallet का। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे। और फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो मैं अपने paytm wallet में आ चुका हूँ और आप मेरा यहाँ पे बैलेंस भी देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे पाँच सौ रुपये लिखे हुए आ रहे हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको यही पाँच सौ रुपये अपने बैंक में ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, अब आपको वॉलेट से बैंक में पैसे ट्रांसफर करने के लिए सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा सेंड मनी टू बैंक। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे और जैसे कि आप देख सकते हो मुझे ऊपर लिख के आ चुका है अब send money from wallet to bank. और फ्रेंड्स, आप मेरे यहाँ पे चार्जेस भी देख सकते हो, यहाँ पे जीरो परसेंट मेरे चार्जेस हैं, मेरा यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है चार्जेस का। और फ्रेंड्स, अब आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है अमाउंट का। फ्रेंड्स, आप अपने paytm wallet से जितने भी पैसे ट्रांसफर करना चाहते हैं अपने Bank Account में, उतनी अमाउंट आप यहाँ पे फिल कर देंगे। तो जैसे कि मैं आपको अपने पाँच सौ रुपये अपने बैंक में ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ, तो मैं सिंपली यहाँ पे पाँच सौ रुपये फिल कर दूंगा। और जब आप अपने यहाँ पे अमाउंट फिल कर देंगे तो आपको नीचे बटन मिल जाता है प्रोसीड का, आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हो मुझे अब यहाँ पे सिलेक्ट बैंक का ऑप्शन आ चुका है। फ्रेंड्स, आपके पेटीएम आईडी में जितने भी अकाउंट लिंक है वो आपको सभी यहाँ पे शो हो जाएंगे। क्योंकि मेरी पेटीएम आईडी में एक ही Bank Account लिंक है तो मेरे को यहाँ पे एक ही शो हो रहा है। और फ्रेंड्स, फिर आप जिस भी Bank Account में अपने पैसे को ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अकाउंट आप यहाँ से चुन लेंगे। और फ्रेंड्स, यदि आपको कोई ऐसा Bank Account है जो आपके पेटीएम आईडी में लिंक नहीं है और आप उसमें अपने पैसे को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड न्यू का। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे ऐड Bank Account का ऑप्शन आ चुका है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिल जाता है एंटर अकाउंट नंबर। आप जिस भी अकाउंट में अपने पैसे ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है आईएफएससी कोड का। फ्रेंड्स, आपका जिस भी Bank Account में खाता है उस बैंक की ब्रांच का एक आईएफएससी कोड होता है जो कि आपकी पासबुक में लिखा होता है। फ्रेंड्स, आप अपनी पासबुक में से देखकर आपको यहाँ पे आईएफएससी कोड फिल कर देना है। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है अकाउंट होल्डर नेम। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप खाते के ओनर का नाम फिल कर देंगे। और जैसे कि अब आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपनी डिटेल फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है प्रोसीड का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हो मुझे दोबारा ऑप्शन आ चुका है यहाँ पे re enter bank account number. Friends, आपका जो Bank Account नंबर है वो कंफर्मेशन के लिए आप यहाँ पे दोबारा फिल कर देंगे। और जब आप यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर फिल कर देंगे इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है कंफर्म का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे सेंडिंग मनी का ऑप्शन आ चुका है। और फ्रेंड्स, मैंने जैसे कि यहाँ पे पीछे स्टेट बैंक की डिटेल को फिल किया था तो मेरा यहाँ पे स्टेट बैंक का लोगो भी आ चुका है।
और फ्रेंड्स अब आप यहाँ पे अमाउंट भी देख सकते हैं, जैसे कि मैंने वहाँ पे पाँच सौ रुपये फिल किए थे तो यहाँ पे आपको पाँच सौ रुपये देखने को मिल जाएंगे। और इसके बाद आपको नीचे चार्जेस देखने को मिल जाते हैं। फ्रेंड्स हमारे जो चार्जेस हैं यहाँ पे जीरो परसेंट चार्जेस हैं। फ्रेंड्स यदि हम अपने paytm wallet से किसी भी Bank Account में पैसे ट्रांसफर करते हैं तो हमारा यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं कटने वाला है। और अब आपको नीचे बटन मिल जाता है प्रोसीड का, आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स ये मेथड मैंने उन लोगों के लिए बताया है जिनकी पेटीएम आईडी में उनका अकाउंट नंबर लिंक नहीं है, या फिर कह लो वो किसी न्यू Bank Account में अपना पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स मैं स्टेट बैंक में पैसे ट्रांसफर नहीं करने वाला हूँ, इसलिए मैं सिंपली बैक प्रेस करूँगा। और जैसे कि अब आप देख सकते हो मेरी जो पेटीएम आईडी में यहाँ पे एक Bank Account लिंक है, तो मैं सिंपली इसे चुन लूँगा। और जैसे कि अब आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे सेंडिंग मनी का ऑप्शन आ चुका है। जैसे कि हमने स्टेट बैंक की डिटेल को फिल किया था वहाँ पे आया था, और जैसे कि आपको वहाँ पे प्रोसीड का बटन आया था नीचे, आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। अब आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। और जैसे कि आप देख सकते हो मुझे दो मैसेज आ चुके हैं ऊपर। फ्रेंड्स एक मैसेज मेरे वॉलेट से पैसे कटने का आया है, और फ्रेंड दूसरा मैसेज जो मेरा आया है वो मेरे Bank Account में जो पैसे अभी पहुंचे पाँच सौ रुपये उसका आया है। और फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे लिख के भी आ चुका है money send to bank successfully. और फ्रेंड्स अब मैं आपको एक बार अपने paytm wallet का बैलेंस दिखा देता हूँ जो मैंने आपको पाँच सौ रुपये जैसे कि वहाँ पे दिखाए थे। तो अब मैं सिंपली यहाँ पे होम पर क्लिक करूँगा और जैसे कि आप देख सकते हो माई पेमेंट सेक्शन में आपको तीसरा ऑप्शन मिल जाता है paytm wallet का, जैसे कि आपने यहाँ पे पहले भी क्लिक किया था, आप दोबारा यहाँ पे क्लिक करेंगे। और जैसे कि आप देख सकते हो मेरा paytm wallet का बैलेंस जो है यहाँ पे जीरो हो चुका है। और फ्रेंड्स पहले मेरे यहाँ पे पाँच सौ रुपये थे जो कि मैं अपने वॉलेट से अपने Bank Account में ट्रांसफर कर चुका हूँ। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से अपने paytm wallet के पैसे अपने किसी भी Bank Account में ट्रांसफर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस एक्स्ट्रा देने की आवश्यकता नहीं है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।